साथियों एक नया फर्मान आया है कि कावड यात्रा के रास्ते में जितने भी फल सबजी बेचने वाली रहडियां हैं, स्ट्रॉल्स हैं या धाबे रेस्ट्रॉंस हैं, ये खाने के धाबे हैं, तमाम लोगों को अपना नाम बोर्ड पर लिखना होगा, इसके पीछे की मंशा बड़ी स्वष्ट है, आप समझ गए होंगे, हिंदू कौन है, मुसल्मान कौन है, हो सकता है, इसमें जाती भी हो, इनके मंशा में ये हो सकता है, कि कहीं दलित तो नहीं है, ये सब हो सकता है, बिल्कुल संभव है, लेकिन हमने इसका कल जब विरोध किया, तो जवाब आया जब हलाल लिखा होता है, तब तो आपको कोई आपती नहीं होती, हाँ, बिल्कुल नहीं होती, जब शुद्शाकारी ही लिखा होता है, तब भी हमने पूछते कि साब, ये शुद्शाका हरी जिस रेस्टरौन के बोर्ड पे लिखा हुआ है, इसका मालिक क्या हिंदू है, म एंको खाना है वो खासाएं वो पूछते तोन ये ना की शेफ कौन है जू है या मुस्लिम है या हिंदू है उनको कोई फरक नहीं परता ठीक वैसे ही मुझे में शाकाहरीooky कहाता हूँ तो मैं को यह नहीं पूछना उचे समझता कि बनाने वाला कौन है यह करना जो जो ये कावड यात्रा पर प्रपोस कर रहे हैं, इसके पीछे मंशा है, economic boycott of Muslims को normalize करना, कैसे आर्थिक भहिशकार का सामानने करन करना है मुसल्मानों का, तो इस मंशा को तो हम काम्याब किसी के लिए नहीं होने देंगे, वो हिंदू के लिए करें हो, मुसल्मानों के लिए क करें हो, किसी के लिए भी करें हम नहीं होने देंगे, अब मीट एक्सपोर्टर्स हैं, बड़े बड़े चार पाच जो है, अलकबीर, कौन है मालिक, सबरवाल, अरेबियन एक्सपोर्ट्स, कौन है मालिक, कपूर, MKR फ्रोजन, कौन है मालिक, मदन एबट, PML इंडस्ट्री मालिक, कौन है, बिंद्रा साहब है, और एक होमवक भी दे दू, अलदुआ, पता लगाईएगा कि जब ये अलदुआ नाम की बीफ एक्सपोर्टर कंपनी बनी थी, तो इसके मालिक कौन थे, ये होमवक में संख के विचारधारा वाले दोस्तों को दे रहा हूं, जिस तरह से, अगर हिंदू मीट एक्सपोर्ट करता है, तो रहती तो मीठी है ना, या दालचावल बन जाती है, मीठी रहेगा, ठीक उसी तरह से, अगर कोई अलताफ या रशीद आम अमरूद बेच रहा है, तो आम अमरूद ही रहेंगे वो, गोष्ट नहीं बन जाएंगे, तो ये उस तहजीब में मुझे याद आता है, अली गंज लखनव में, वहां बड़ा मंगलवार के पीछे की जो कहानी है, वो सुनकर बड़ा आनन्द आता है, दुरगा पुजा हो, भगवान जगनात यात्रा हो, सब में कैसे मिल जुलकर इस तहजीब में हम लोग एक दुसरे के त्योहरों में हाथ बटाते हैं, तैयारियां करते हैं, उस तहजीब पर ये हमला बोल रहे हैं, और ये हमला सिर्फ उस तहजीब पर नहीं बोल रही हमारे आपके घरों में घुसकर तै करेंगे कि कौन क्या खाएगा, किस से खरीदेगा, क्या कपड़े पहनेगा, किस भाश से दूर रखे तभी हम अपने इस खुबसूरत हिंदोस्तान की तहजीब को बचा पाएंगे जय हिंद